जय श्री कृष्णा दोस्तों, bssharmafamily में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम अधिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी, जिसका नाम पद्मिनी एकादशी है, उस दिन किया जाने वाला बहुत ही सरल और अचूक उपाय आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, इस एकादशी का सबसे अधिक महत्व माना जाता है क्योंकि यह तीन वर्ष के बाद आती है और अधिक मास में पड़ने वाली एकादशी यानी जिसे पुरुषोत्तमीएकादशी भी कहा जाता है, इस व्रत को करने से सभी तरह की मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इसके साथ ही पुत्र की प्राप्ति होती है, कीर्ति की प्राप्ति होती है और मोक्ष को देने वाली मानी गई है। तो हो सके तो आप इस एकादशी का व्रत अवश्य करें और जो हम आपको उपाय बता रहे हैं उसको भी अवश्य करें। दोस्तों, अगर आप व्रत करने में असमर्थ हैं तो आप उपाय करें, तब भी आपको श्री हरि विष्णु और भगवान शंकर की कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी। दोस्तों, अधिक मास में श्री हरि विष्णु के साथ भगवान शंकर और माता पार्वती का भी पूजन अवश्य करना चाहिए। और इस बार तो देखिए सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है कि सावन का महीना है और अधिक मास है, हर और हरि के मिलन का महीना माना गया है। इसमें भगवान शंकर और भगवान विष्णु का पूजन अवश्य करें। दोस्तों, एकादशी के दिन स्नान होकर स्वच्छ होकर हो सके तो मतलब जो पुरुष है उसे सफ़ेद वस्त्र पहनने चाहिए और स्त्री को गुलाबी या लाल कोई भी रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। और सबसे पहले आपको सूर्यदेव को अर्घ अवश्य देना चाहिए। सूर्य को जल देने वाले लोटे में लाल रोली पुष्प अवश्य डालने चाहिए और थोड़ा सा आप गुड़ या शक्कर भी डाल सकते हैं। दोस्तों, सूर्यदेव को अर्घ देने के बाद श्री हरि विष्णु का पूजन करना चाहिए। अगर आपके घर में लट्टू गोपाल जी हैं तो उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए स्नान कराएं। नहीं तो आप स्वच्छ जल से भी तुलसी के पत्ते डालकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए स्नान अवश्य कराएं। उनको पीले वस्त्र, पीला चंदन अवश्य लगाएं। साथ ही ऋतु के अनुसार फल अवश्य चढ़ाने चाहिए। दोस्तों, श्री हरि विष्णु को आपको दो केले अवश्य चढ़ाने हैं। उन पर आपको स्वास्तिक बनाना है रोली से और श्री हरि विष्णु को अवश्य अर्पण करें। और इस दिन आपको तुलसी के पत्तों की माला अवश्य पहनानी चाहिए। नहीं तो आप ग्यारह तुलसी के पत्ते ले लें और ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए पीला चंदन लगाकर श्री हरि विष्णु को यानी लट्टू गोपाल जी को अवश्य चढ़ाएं। इस दिन भगवान कृष्ण के साथ राधा जी का पूजन अवश्य करना चाहिए, यानी श्री हरि विष्णु के साथ माता लक्ष्मी का पूजन और भगवान शंकर के साथ माता पार्वती का पूजन अवश्य करना चाहिए। धूप दीप से उनकी आरती अवश्य करें और कुछ देर बैठकर ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का या संतान गोपाल मंत्र का एक माला का जाप अवश्य करें।
इस प्रकार आपको सुबह के समय पूजन अवश्य करना चाहिए और सायंकाल के समय भी श्री हरि विष्णु भगवान के आगे और भगवान शंकर के आगे मतलब धूप दीप अवश्य जलाना चाहिए। और रात्रि के समय कुछ देर आप मतलब ग्रंथ का श्रवण कर सकते हैं या फिर आप कुछ देर बैठकर मतलब कीर्तन अवश्य करें। इस तरह से अगर भगवान शंकर और विष्णु भगवान का पूजन किया जाए तो आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होती है। दोस्तों, जो आपने भगवान विष्णु के आगे दो केले चढ़ाए थे उनको चढ़े ही रहने दें। अगर आपने व्रत रखा है तब भी, अगर आपने व्रत नहीं भी करा है तब भी दूसरे दिन आपको उस स्त्री को दे देना है जिसको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है। एक केला आपको उस स्त्री को खिला देना है और दूसरा केला आपको गौ माता को खिला देना है। दोस्तों, इस उपाय को आप एकादशी के दिन भी कर सकते हैं और एकादशी के दूसरे दिन यानी द्वादशी के दिन भी इस उपाय को कर सकते हैं। देखना आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी, क्योंकि पद्मिनी एकादशी पुत्र को देने वाली मानी गई है। साथ ही एकादशी की व्रत कथा भी अवश्य श्रवण करनी चाहिए और अपने सामर्थ्य के अनुसार इस दिन दान पुण्य अवश्य करें, क्योंकि सावन माह में पुरुषोत्तम मास का होना बहुत ही दुर्लभ योग माना गया है। इस योग में किया गया छोटा सा दान भी कई गुना फल देने वाला होता है। तो आप इस व्रत को अवश्य करें और अपने सामर्थ्य के अनुसार दान पुण्य अवश्य करें। तो देखना आपको भगवान शंकर और श्री हरि विष्णु की कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी और आपकी सभी प्रकार की मनोकामनाएं अवश्य ही पूरी होंगी। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।